Hello दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित समस्त प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान की कला संस्कृति से संबंधित क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें राजस्थान की कला संस्कृति के 1000 प्रश्नों को शामिल किया गया था, जिसमें टॉप 1000 प्रश्नों को, ठीक है, जिसमें से दोस्तों अपनी सात क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। सात क्विज के अंदर अपन ने 280 प्रश्न है वो पढ़ लिए हैं। आज अपनी इसमें आठवीं नंबर की क्विज है, जिसमें आप आज अपन 40 क्वेश्चन और पढ़ेंगे इसमें। तो दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं दो सौ इक्यासी नंबर प्रश्न। इसमें देखिए, धाड़ायती से क्या आशय है? धाड़ायती से क्या आशय है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो है लुटेरा या डकैत। धाड़ायती किसको बोलते हैं? लुटेरा या डकैत को बोलते हैं। तो बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए दो सौ बयासी नंबर प्रश्न, इसमें देखिए निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? देखिए प्रश्न आपको अटपटे जरूर लगेंगे, ठीक है, लेकिन आपको ये रोजाना प्रतिदिन जो ये 40 क्वेश्चन की जो क्विज स्टार्ट की गई है ये रोजाना मेरे साथ में चलते जाइए दोस्तों। कला संस्कृति का आपका एक भी प्रश्न वो गलत नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए बाखड़ी, बरमो और बसमरी, ये तीन शब्द दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, बाखड़ी का मतलब होता है कि दूध देना बंद कर देने की अवस्था वाली गाय या भैंस, यानी कि जब भैंस दूध देना बंद कर देती है तो उसको बाखड़ी बोलने लग जाते हैं कि भैंस तो बाखड़ी है, अभी दूध कौन देवे, ठीक है। बरमो, बरमो का मतलब क्या होता है? लकड़ी या लोहे में छेद करने का जो औजार होता है उसको बोलते हैं बरमो, और बसमरी बोलते हैं छिपकली को, ठीक है। यानी कि इसमें तीनों ही सही सुमेलित हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए बालद या बलद क्या है? तो दोस्तों देखो यहाँ पे बलद का पूछा गया है। बलद आप सभी को पता है कि बलद से अपन क्या करते थे पहले? तो खेत में हल जोतते थे। क्या कहते थे? खेत में हल जोतते थे, यानी कि माल ढोने या कृषि कार्य के बैलों का जो समूह है उसको बोलते थे दोस्तों बालद या बलद। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है दो सौ चौरासी नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए पुरुष व स्त्रियों द्वारा गले में पहने जाने वाला आभू, मुख्य आभूषण है। पुरुष या स्त्रियों द्वारा गले में पहने जाने वाला मुख्य आभूषण है तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों हंसली। कौन सी है? हंसली। ये आभूषण है जो गले में पहना जाता है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए हुडबो क्या है? हुडबो क्या है? तो यहाँ पे देखिए हुडबो का मतलब होता है यानी कि घानी की लाट को रोक रखने के लिए लगाई जाने वाली लकड़ी, यानी कि घानी यानी कि कोल्लू, यानी कि कोल्लू की लाट को रोक रखने के लिए लगाई जाने वाली लकड़ी, उसको बोलते हैं दोस्तों हुडबो। सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दो सौ छियासी नंबर प्रश्न है, भूमि के स्वामित्व का अधिकार पत्र क्या कहलाता है? भूमि के स्वामित्व का अधिकार पत्र क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पट्टो या पट्टा। भूमि के स्वामित्व का अधिकार पत्र क्या कहलाता है? तो जिसको अपन पट्टो या पट्टा बोलते हैं, ठीक है, जैसे मकान का पट्टा नहीं हो गया ऐसे। तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो यहाँ पे तीन शब्द दे रखे हैं। पहला है नावड़ियो, दूसरा है निकस, तीसरा है निर्णो। तो इनका मतलब क्या होता है? क्या ये सही सुमेलित है? तो देखिए दोस्तों, नावड़ियों का मतलब होता है मल्ला है और निकस का मतलब होता है हथियारों का शान चढ़ाने का पत्थर, ठीक है, उसको बोलते हैं निकस। और निर्णय बोलते हैं मवेशियों के आगे चरने का चारा डालना, उसको बोलते हैं निर्णय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें तीनों ही सही है, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है दो सौ अट्ठासी नंबर प्रश्न है, ब्याज पर रुपया उधार देने का धंधा क्या कहलाता है? ब्याज पर रुपया उधार देने का धंधा क्या कहलाता है? तो दोस्तों क्या कहलाता है? तो उसको बोलते हैं बोहरगत। क्या बोलते हैं? बोहरगत। तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, गरासिया पुरुष भाटली नामक आभूषण कहाँ पहनते हैं? गरासिया पुरुष भाटली नामक आभूषण कहाँ पहनते हैं? तो ये पहनते हैं दोस्तों कहाँ पर? तो ये हाथों में पहनते हैं ये आभूषण। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? तो असंगत युग्म कौन सा है? यहाँ पे देखिए दोस्तों, उसारी। उसारी का मतलब होता है कुएं में लटकाई जाने वाली रस्सी, उसको बोलते हैं उसारी, बिल्कुल सही है। उपरणी, उपरणी का मतलब होता है पगड़ी पर बांधे जाने वाला वस्त्र, उसको बोलते हैं उपरणी। आगे देखिए उपलहा लहाणो, उपलाहणो, इसका मतलब होता है बिना चार जामा का ऊँट या घोड़ा, ठीक है। तो यानी कि इसमें तीनों सही है, तो अब इसका मतलब चौथा तीन सही है तो चौथा तो इसमें असंगत होने का ही है, तो उबे छाज को यहाँ पे गलत दे रखा है और अपना डी नंबर का ऑप्शन भी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रांधना सींदना क्या है? रांधना सींदना क्या है? तो दोस्तों जैसे हलवा रांधना, ठीक है, ऐसे रांधना सींदना क्या है? तो ये भोजन सामग्री है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सवेरी से क्या आशय है? सवेरी से आशय है, तो क्या आशय है सवेरी से, क्या मतलब होता है सवेरी का? तो देखो, विवाहित पति को छोड़कर दूसरे की पत्नी बनने वाली स्त्री उसकी, उसको बोलते हैं दोस्तों सवेरी। यानी कि विवाहित पति को छोड़कर दूसरे की पत्नी बनने वाली स्त्री को सवेरी कहते हैं। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बारात प्रस्थान से पूर्व की जाने वाली गणेश पूजा को क्या कहते हैं? बारात प्रस्थान से पूर्व की जाने वाली गणेश पूजा को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको बोलते हैं क्या? तो इसको बनाक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बनाक। डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दो सौ चौरानवे नंबर प्रश्न है, पाणी ग्रहण से पूर्व वर की ओर से वधु को पहनाई जाने वाली चांदी की मुद्रिका क्या कहलाती है? पाणी ग्रहण से पूर्व वर की ओर से, यानी कि पाणी ग्रहण से पूर्व वर की ओर से वधु को पहनाई जाने वाली चांदी की मुद्रिका क्या कहलाती है? तो दोस्तों उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं क्या? तो पट्टा बीटी। क्या बोलते हैं उसको? पट्टा बीटी। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, झालरो किस आभूषण का एक रूप है? तो दोस्तों झालरो किस आभूषण का एक रूप है? तो दोस्तों ये हार का एक रूप है। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दो सौ छियानवे नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मिलान कीजिए। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दोस्तों यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे अपने को क्या करना है? मिलान करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए उलीड, इसका मतलब होता है फसल काटने के बाद का गीत, उसको बोलते हैं उलीड। और उलीचो, उलीचो का मतलब होता है पानी निकालने का जो पात्र होता है उसको बोलते हैं। और ऊंडबरी, ऊंडबरी का मतलब होता है एक तार वाद्य विशेष। और उडेल का मतलब होता है हल के पीछे वाली छोटी लकड़ी, उसको बोलते हैं उडेल। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी कि चार हुई इसमें सही है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए दो सौ सत्तानवे नंबर प्रश्न, खेल तमाशा दिखाकर जीवन निर्वाह करने वाली जाति का व्यक्ति क्या कहलाता है?
खेल तमाशा दिखाकर जीवन निर्वाह करने वाली जाति का व्यक्ति क्या कहलाता है? तो दोस्तों वो क्या कहलाता है? तो वो रावलियों कहलाता है। क्या कहलाता है? रावलियों। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, नमाज से पूर्व हाथ पांव धोने की क्रिया क्या कहलाती है? तो दोस्तों नमाज से पूर्व हाथ पांव धोने की क्रिया क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है दोस्तों इसमें वुजू। क्या कहलाती है? वुजू। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखो, पाणगो क्या है? पाणगो क्या है? तो दोस्तों गांव में पानी के, सॉरी, गांव में पीने के पानी का कुआं, उसको बोलते हैं पाणगो। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चोप नामक आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो ये पहना जाता है दोस्तों कौन से अंग पर? तो ये नाक पर पहना जाता है ये आभूषण, ठीक है, नाक पर। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 301 नंबर प्रश्न है, विवाह मंडप में अग्नि परिक्रमा के पश्चात कन्या, कन्या को पहनाई जाने वाली पोशाक को क्या कहते हैं? विवाह मंडप में अग्नि परिक्रमा के पश्चात कन्या को पहनाई जाने वाली पोशाक को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं दोस्तों वाटवागो। क्या बोलते हैं? वाटवागो। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जागीरदार द्वारा अपना हिस्सा लेने के पश्चात कृषक के लिए खलिहान में बची हुई अनाज की राशि क्या कहलाती है? जागीरदार, जागीरदार द्वारा अपना हिस्सा लेने के पश्चात कृषक के लिए खलिहान में बची हुई अनाज की राशि क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है दोस्तों इसमें क्या? तो रेवाल, ठीक है, रेवाल। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दुल्हे दुल्हन के कान पर व सिर पर बांधने का सहरा क्या कहलाता है? दुल्हे दुल्हन के कान पर व सिर पर बांधने का सहरा क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों मोड़। क्या कहलाता है? मोड़। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, रखन किसका आभूषण है? तो ये दोस्तों दांत का आभूषण है रखन, ठीक है, सबको पता होना चाहिए दोस्तों ये तो। डी नंबर का ऑप्शन, सॉरी बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए 305 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग में सही सुमेलित है? कौन सा युग में सही सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए चार शब्द दे रखे हैं, एक तो है सत्तुकार, दूसरा है सड़वो और तीसरा है सत्तू आंसक्रांत, ठीक है, ये तीन शब्द दे रखे हैं। अब तीनों का मतलब देख लो दोस्तों। सत्तुकार का मतलब होता है वह स्थान जहां निःशुल्क भोजन व आवास की व्यवस्था हो, उसको बोलते हैं सत्तुकार। सड़वो सड़वों का मतलब फसल, यानी कि पशु पक्षियों को डराने हेतु खेत में खड़ा किया जाने वाला मानव आकृति का जो पुतला होता है, यानी कि फसल रक्षार्थ, यानी कि फसलों की रक्षा करने के लिए जो पुतला खड़ा किया जाता है खेत में मानव की आकृति का, उसको बोलते हैं दोस्तों सड़वो, ठीक है। और सत्तू आंसक्रांत का मतलब क्या होता है कि बैसाख मास में आने मेघ की संक्रांति, बैसाख माघ मास में आने मेघ की संक्रांति, उसको बोलते हैं दोस्तों सत्तू आंसक्रांत। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी इसमें सत्य है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग में सही सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों स्वरूप शाही, स्वरूप शाही क्या है? तो दोस्तों सीधा सा सिंपल सा है, यहाँ पे स्वरूप शाही लिखा हुआ है, तो ये क्या है? तो दोस्तों ये एक मेवाड़ का एक प्राचीन सिक्का है, ठीक है, स्वरूप शाही, ठीक है, जैसे अखेराज शाही, ठीक है, और ये जाड़ शाही, तो ये सभी हैं, ये सिक्के हैं, ठीक है। आगे देखो सरावणों, सरावणों का मतलब क्या होता है कि तीर्थ स्थानों में अस्थि विसर्जन करना, उसको बोलते हैं सरावणों। और शाण का मतलब होता है शास्त्रों की धार तेज करने का एक चक्राकार उपकरण, शस्त्रों की धार तेज करने का एक चक्राकार उपकरण, उसको बोलते हैं शाण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सूर्यास्त से पूर्व के भोजन को क्या कहते हैं? सूर्यास्त से पूर्व के भोजन को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं दोस्तों आ, क्या बोलते हैं? अथऊ या ब्यालू, अथऊ या ब्यालू बोलते हैं सूर्यास्त से पूर्व के भोजन को। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए दोस्तों, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखी है, सुमेलित करना है, कौन से शब्द का क्या अर्थ है, मिलान करना है। बहुत ही अच्छा लेवल का क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए दोस्तों, बागलियों, बागलियों का मतलब होता है लकड़ी के छेद करने का औजार, उसको बोलते हैं बादली बगलियों, ठीक है। और फेदड़, फेदड़ का मतलब होता है आकाश में छितराए हुए बादल को फेदड़ बोलते हैं। और बड़ो, बड़ो का मतलब क्या होता है कि गरासिया जाति में मृतक के पीछे किया जाने वाला जो भोज होता है उसको बोलते हैं बड़ो। और बकनाल, बकनाल का मतलब होता है सुनारों की लो फूंकने की नाल होती है, उसको बोलते हैं बकनाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो एक चार तीन, कूट भाषा में इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों दो एक चार तीन, यानी कि सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अनाज को छाज में डालकर साफ करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो क्या बोलते हैं उसको? तो इसको बोलते हैं दोस्तों सोवणो। क्या बोलते हैं? सोवणो।
बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न है, घोड़ों के व्यापारी को क्या कहते हैं? तो दोस्तों घोड़ों के व्यापारी को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं दोस्तों हेडाऊ। क्या बोलते हैं? हेडाऊ। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोर, पगपान व फोलरी निम्न में से किस आभूषण के पर्याय हैं? मोर, पगपान व फोलरी निम्न में से किस आभूषण के पर्याय हैं? तो ये है दोस्तों कौन से आभूषण के? तो बिछिया आभूषण के पर्याय हैं। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है 312 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए बड़ो बेस यानी कि बरी है, बड़ो बेस बरी है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। विवाह के समय वधू के लिए बनाई गई विशिष्ट पोशाक है, उसको बोलते हैं बड़ो बेस यानी कि बरी बोलते हैं उसको, ठीक है। तो बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तगड़ी क्या है? तो दोस्तों तगड़ी, तगड़ी क्या है? तो दोस्तों ये एक प्रकार का आभूषण है जो कमर पर पहना जाता है। नेक्स्ट है, आरण किसे कहते हैं? तो दोस्तों आरण है वो किसे कहते हैं? ये कहते हैं दोस्तों लोहार की भट्टी को आरण बोलते हैं। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों असंगत कौन सा युग्म है? तो यहाँ पे देखिए हारिल, हारिल का मतलब होता है हाथ का आभूषण। हारिल का मतलब क्या होता है? हाथ का आभूषण, ठीक है। ये दोस्तों यहाँ पे गलत दे रखा है, हारिल का मतलब दोस्तों यहाँ पे हाथ का आभूषण है वो गलत दे रखा है, ठीक है, तो ये गलत। हम्माल का मतलब होता है बाजार या मंडी में अनाज आदि का बोझा ढोने वाला मजदूर, और हरीसों का मतलब होता है एक प्रकार का व्यंजन। तो हारिल का मतलब यहाँ पे हाथ का आभूषण गलत है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है 316 नंबर प्रश्न है, बारोटियों से क्या आशय है? तो दोस्तों बारोटियों से क्या आशय है? इससे आशय है दोस्तों बागी, डाकू, उपद्रवी। तो इन तीनों का मतलब होता है दोस्तों वो है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, ओगणियों से क्या आशय है? तो दोस्तों ओगणियों से क्या आशय है? तो स्त्रियों के कान का आभूषण है उसको बोलते हैं दोस्तों ओगणियों। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आखा से क्या आशय है? आखा से क्या आशय है? तो इससे आशय है दोस्तों मांगलिक अवसर पर प्रयुक्त चावल या गेहूं के दाने होते हैं, उसको बोलते हैं दोस्तों आखा। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। 319 नंबर प्रश्न है, खेत में फसल की सुरक्षार्थ एवं पशु पक्षियों को डराने के लिए खेत में खड़े किए जाने वाले पुतले को क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको क्या बोलते हैं? खेत में आ, जो पुतला खड़ा किया जाता है उसको, तो उसको बोलते हैं दोस्तों अड़वो। क्या बोलते हैं उसको? अड़वो बोलते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। अड़वो या सड़वो, ठीक है, दोनों एक ही नाम है, अड़वो या सड़वो, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उचाला से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों उचाला से क्या तात्पर्य है? तो इससे तात्पर्य है जागीरी जुल्मों से बचने हेतु वहां की रियाया द्वारा गांव में, रियाया द्वारा गांव, गांव से पलायन कर जाना, यानी कि, यानी कि जागीरी जुल्मों से बचने हेतु वहां की रियाया द्वारा गांव से पलायन कर जाना, उसको बोलते हैं उचाला। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये आज की अपनी कला संस्कृति की क्विज है, ये आठ नंबर की क्विज थी जो आज अपनी इसमें समाप्त हो गई है। दोस्तों पिछली अगर आपने राजस्थान कल की कला संस्कृति से संबंधित सात क्विज नहीं देखी है तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान की कला संस्कृति प्रश्नोत्तरी के नाम से, तो आप वहां जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। Aaradhya RAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।